Hello guys and welcome to my YouTube channel Technical Uttar Pradesh. दोस्तों, आपको Realme 8s के फ़ोन में smart call setting on करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करना होगा। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले आना और यहाँ पे आप लोगों को ऑप्शन दिखाई देगा ऐप मैनेजमेंट का। ऐप मैनेजमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना और यहाँ पे जहाँ कहीं भी आप लोगों को ऑप्शन दिखाई दे ऐप लिस्ट का, ऐप लिस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे राइट साइड में टू डॉट दिख रहे हैं, इस पर जो क्लिक करके शो सिस्टम पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। इसके बाद आप लोगों को जहाँ कहीं भी कॉन्टैक्ट का ऑप्शन दिखाई दे, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, अगर हम नीचे करते हैं सी से है कॉन्टैक्ट का ऑप्शन, तो कॉन्टैक्ट का ऑप्शन आप लोगों को यहाँ पे मिल जाता है। कॉन्टैक्ट वाले ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। इसके बाद मैनेज नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिखाई देगा, मैनेज नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है। इसके बाद ये दो मोबाइल बने हुए हैं, इनके नीचे जो चेकबॉक्स है इन चेकबॉक्स पर क्लिक कर देना है। बैज पर क्लिक करके जो है डॉट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे दो नीचे ऑप्शन दिख रहे हैं, प्रोग्रेस के और सजेशन के। इन दोनों ऑप्शन को आपको अपने फ़ोन में ऑन कर लेना है। इसके बाद सिंपली आपको कुछ नहीं करना, बैक आ जाना है। बैक आने के बाद हम पूरा बैक आ जाते हैं, अपने सेटिंग में आ जाते हैं। और फाइनली सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस। तो यहाँ पे कन्वेंशन टूल का ऑप्शन दिखाई देगा। कन्वेंशन टूल पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को गेचर एंड मोशन का ऑप्शन दिखाई देगा। गेचर एंड मोशन पर क्लिक करना है और यहाँ पे नीचे की साइड आप लोग मोशन में देख सकते हैं रेस्ट टू वेक का ऑप्शन है।
अगर इस ऑप्शन को आप अपने फ़ोन में ऑन कर देते हैं तो जैसे ही आपकी मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन ऑफ रहती है और अपने फ़ोन को आप जैसे ही अपने हाथ में उठाएंगे तुरंत आपकी स्क्रीन ऑन हो जाएगी। इसके बाद है ऑटो ईयर पिकअप कॉल्स का ऑप्शन। अगर आप अपने फ़ोन में इस ऑप्शन को ऑन कर देते हैं तो गाइस जब भी आपके फ़ोन में कोई भी इनकमिंग कॉल आती है उस कॉल को रिसीव करने के लिए आपको अपना फ़ोन अपने कान के पास ले जाना है, ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाएगी। इसके बाद auto switch to ear receiver के ऑप्शन को अगर आप ऑन कर देते हैं तो आप जब भी हैंड फ्री करके बात कर रहे होते हैं तो हैंड फ्री मोड से रिसीवर मोड में आपको करने के लिए, यानी कि आपको अपना फ़ोन अपने कान के पास ले जाना, ऑटोमेटिक हैंड फ्री मोड हट जाएगा, रिसीवर मोड में हो जाएगा। इसके बाद flip to mute incoming calls का ऑप्शन दिखाई देगा, जो कि अगर आप अपने फ़ोन में इस ऑप्शन को ऑन कर देते हैं तो जब भी आपके फ़ोन में कोई भी इनकमिंग कॉल आती है उसको म्यूट करने के लिए आपको अपना फ़ोन उल्टा करके रख देना है, यानी कि जिस अवस्था में उसको जो है डिपॉजिट कर देना है, सीधा है तो उल्टा कर देना, उल्टा है सीधा कर देना है, तुरंत आपकी जो इनकमिंग कॉल म्यूट हो जाएगी। तो गाइस उम्मीद करता हूँ इस तरीके से आप जो smart call setting का फीचर का यूज काफ़ी अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।